अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। I am Syeda Kamla Nadeem, I am your biology teacher for class ninth. आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं वो है conservation of biodiversity, और साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि ह्यूमन बीइंग्स का biodiversity पर क्या इम्पैक्ट है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। स्टूडेंट्स, अपने पिछले lecture में हम लोग ने देखे थे सिग्निफिकेंस ऑफ बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, मतलब आखिर बाइनोमियल नोमेनक्लेचर की इम्पोर्टेंस क्या है, हम किसी भी ऑर्गेनिज्म को साइंटिफिक नेम क्यों देते हैं। तो हमने बहुत सारी कंफ्यूजन्स या बहुत सारी प्रॉब्लम्स को देखा जो कि साइंटिस्ट को फेस करनी पड़ी ऑर्गेनिजम्स के कॉमन नेम्स की वजह से। इसलिए साइंटिस्ट ने इसका सोल्यूशन निकाला कि हर ऑर्गेनिज्म को एक स्पेसिफिक साइंटिफिक नेम दिया जाए, और ये साइंटिफिक नेम्स यानी जब ये बाइनोमियल नोमेनक्लेचर एक्सेप्ट हुआ और एडॉप्ट किया गया डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स को साइंटिफिक नेम्स देने के लिए, तो बहुत सारी कंफ्यूजन्स जो कि ऑर्गेनिजम्स के नेम से रिलेट करती थी वो ख़त्म हो गई। आज हम पढ़ने जा रहे हैं नया टॉपिक जो कि है conservation of biodiversity. Conservation का मतलब होता है महफूज करना, मतलब हम कैसे महफूज कर सकते हैं अपनी biodiversity को। Conservation of biodiversity का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम ये देख लेते हैं कि biodiversity क्या होती है। स्टूडेंट्स, अगर हम ये देखें कि चैप्टर नंबर थ्री ही biodiversity है, मतलब हमने अपने इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन में पढ़ा था कि आखिर biodiversity होती क्या है। तो हम biodiversity को कैसे डिफाइन करते हैं? Biodiversity is the measure of variety of different species of organism present in different ecosystem. यानी किसी भी ऑर्गेनिज्म की डिफरेंट स्पीशीज की कितनी वैरायटी प्रेजेंट है हमारे इकोसिस्टम में, या डिफरेंट इकोसिस्टम्स में स्पीशीज की कितनी टाइप्स पाई जाती हैं, तो इसको हम कहते हैं biodiversity. अगर हम biodiversity की बात करें तो आहिस्ता आहिस्ता biodiversity ख़तरे में पड़ रही है।
हम देखते हैं कि लास्ट सेंचुरी से लेकर अब तक biodiversity में लॉस देखा गया है, मतलब आहिस्ता आहिस्ता biodiversity को नुकसान हो रहा है। और इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? इसकी सबसे बड़ी वजह हम हैं, मतलब ह्यूमन बीइंग्स की activities या ह्यूमन बीइंग्स के एक्शंस जो कि biodiversity के लॉस का सबब बन रहे हैं। क्योंकि हम ये देखते हैं कि जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है वैसे वैसे बहुत तेज़ी से ह्यूमन की पॉपुलेशन में इजाफा हो रहा है और ह्यूमन की पॉपुलेशन में इजाफा होने के साथ साथ biodiversity में कमी होती जा रही है या biodiversity को ख़तरा है। जैसे जैसे ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ रही है वैसे वैसे biodiversity का लॉस देखा जा रहा है। आखिर कौन सी activities हैं या कौन से वो एक्शंस हैं ह्यूमन बीइंग्स के जो कि biodiversity के लॉस का सबब बन रहे हैं। हम ये देखते हैं कि किसी भी इकोसिस्टम में आहिस्ता आहिस्ता कुछ स्पीशीज़ बिल्कुल नापैद होती जा रही हैं, मतलब बिल्कुल ख़त्म होती जा रही हैं, और हम इन स्पीशीज़ को नाम देते हैं एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ का। तो हम किसी भी एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ को किस तरह डिफाइन कर सकते हैं? A species that is no longer present in an ecosystem is called extinct species. मतलब ऐसी स्पीशीज़ जो कि मज़ीद किसी इकोसिस्टम में एग्जिस्ट नहीं करती तो उसे हम कहते हैं एक्सटिंक्ट स्पीशीज़। अगर हम एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ की बहुत ही मशहूर example लें तो वो हैं डायनासोर्स, क्योंकि दुनिया में अब कहीं पर भी डायनासोर्स एग्जिस्ट नहीं करते, क्योंकि डायनासोर्स एक्सटिंक्ट हो गए हैं वर्ल्ड से, मतलब ये दुनिया से नापैद हो गए हैं, बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं। अब हम इन डायनासोर्स की किसी किस्म की कोई भी स्पीशीज़ दुनिया में नहीं देखते, मतलब ये दुनिया में नहीं पाए जाते। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि dinosaurs are extinct species because they no longer exist in our ecosystem, मतलब ये मज़ीद हमारे इकोसिस्टम में प्रेजेंट नहीं है। हम एक और तरीके से भी एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ को डिफाइन कर सकते हैं और ये डेफिनेशन आपके साइड बॉक्स में दी गई है।
तो वो डेफिनेशन क्या है? In an ecosystem a species is called extinct when there is no doubt that the last individual of that species has died in an ecosystem. मतलब किसी भी इकोसिस्टम की अगर हम बात करें तो उसमें एक्सटिंक्ट स्पीशीज कौन सी होगी जब हमें ज़रा सा भी इस बात पे शक नहीं होगा कि उसका लास्ट इंडिविजुअल भी मर चुका है, बल्कि हमें इस बात पे ज़रा सा भी शक नहीं होगा कि उसका लास्ट इंडिविजुअल भी अब ज़िंदा नहीं है, तो हम उस स्पीशीज़ को कहेंगे कि ये एक्सटिंक्ट हो गई है, मतलब ये नापैद हो गई है। इसी तरह कुछ स्पीशीज़ ऐसी हैं जो कि एक्सटिंक्शन की तरफ बढ़ रही हैं, मतलब ये आहिस्ता आहिस्ता उस स्टेज की तरफ जा रही हैं जब हम ये कह सकते हैं कि हमें ये मज़ीद स्पीशीज़ नज़र नहीं आएंगी अपने इकोसिस्टम में या नहीं नज़र आएंगी अपनी दुनिया में। तो ऐसी स्पीशीज़ जो अभी एक्सटिंक्ट नहीं हुई मगर एक्सटिंक्शन की तरफ बढ़ रही हैं, तो ऐसी स्पीशीज़ को हम नाम देंगे एंडेंजर्ड स्पीशीज़ का। तो हम एंडेंजर्ड स्पीशीज़ को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? हम कहेंगे a species is called endangered when it is at risk of extinction in near future. मतलब ऐसी स्पीशीज़ जो कि नियर फ्यूचर में एक्सटिंक्ट हो सकती है या वो रिस्क पे है एक्सटिंक्शन के नियर फ्यूचर में, तो उसे हम कहेंगे एंडेंजर्ड स्पीशीज़। स्टूडेंट्स, इसी तरह आपकी बुक में कुछ एक्सटिंक्ट और एंडेंजर्ड स्पीशीज़ दी गई हैं। हम देखते हैं कि ये कौन से एग्जांपल्स हैं। तो ब्लैक बक है, हैंगुल है, लाइन है, टाइगर है, एशियाटिक चीता है। ये एग्जांपल्स हैं एंडेंजर्ड और एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ की। हमें चाहिए कि हम ऐसे स्टेप्स लें जो कि हमारी biodiversity को कंजर्व कर सकें और हम ऐसी एक्टिविटीज़ से बचें जो हमारी biodiversity को लॉस की तरफ लेके जा रही हैं। अब हम ये देख लेते हैं कि वो कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जिनकी वजह से biodiversity आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही है, या फिर हम यूँ कह सकते हैं कि इम्पैक्ट ऑफ ह्यूमन बीइंग क्या है biodiversity के लॉस पर, किस तरह हम अपनी biodiversity को डिस्ट्रक्ट कर रहे हैं। सबसे बड़ा जो हमने देखा कॉज किसी भी biodiversity या किसी भी इकोसिस्टम की डिस्ट्रक्शन का, तो वो एक्शन से ह्यूमन बीइंग्स के, और उसकी वजह क्या है कि दिन ब दिन ह्यूमन की पॉपुलेशन में इजाफा होता जा रहा है। अगर हम दस हज़ार साल पहले की बात करें तो ह्यूमन की पॉपुलेशन थी फाइव मिलियन, लेकिन अगर हम आज की बात करें तो ये बढ़ गई है सेवन हंड्रेड मिलियन तक।
अगर हम ये देखें कि एक दिन में ह्यूमन की पॉपुलेशन में कितना इजाफा देखा जाता है तो तकरीबन दो लाख साठ हज़ार नए इंडिविजुअल्स ऐड होते हैं हर दिन। मतलब हर रोज़ हमारी पॉपुलेशन में दो लाख साठ हज़ार इंडिविजुअल्स का इजाफा होता है। और अगर हम ये देखें कि एक मिनट में कितने इंडिविजुअल्स ऐड हो रहे हैं तो 180 new individuals are born per minute. इसका मतलब ये हुआ कि इंतहाई तेज़ी से ह्यूमन बीइंग्स की पॉपुलेशन में हो रहा है इजाफा, और इस इजाफे की वजह से ही हमारी biodiversity ख़त्म होती जा रही है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम ये कहें कि biodiversity का लॉस सबसे ज़्यादा किस वजह से हुआ तो वो है हैबिटेट लॉस, यानी किसी और ऑर्गेनिज्म की जगह हमने डिस्ट्रक्ट की और अपने लिए जगह हमने वहाँ बनाई, यानी अपने घर बनाए, अपने हॉस्पिटल्स, अपने कॉलेजेस, अपने स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ और अपनी एम्प्लॉयमेंट के ज़राए उस जगह पैदा किए। हम देखते हैं सिर्फ हैबिटेट लॉस ही biodiversity के लॉस का कॉज नहीं है, लेकिन हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि हैबिटेट लॉस सबसे बड़ा कॉज है किसी भी biodiversity के लॉस का। लेकिन इसके अलावा अगर हम एक्सटिंक्शन देखें स्पीशीज़ की तो उसके बहुत सारे और कॉजेज़ भी हैं, जैसे कि हैबिटेट लॉस के साथ साथ हम देखते हैं कि हंटिंग, इसके अलावा किसी भी नई स्पीशीज़ का इंट्रोडक्शन या रिमूवल किसी भी इकोसिस्टम में, साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि किसी भी इकोसिस्टम को हम डिस्ट्रक्ट कर देते हैं, डिफॉरेस्टेशन भी एक कॉज है किसी भी इकोसिस्टम या biodiversity के लॉस का। स्टूडेंट्स, यहाँ पर कुछ परसेंटेजेस दी गई हैं जो कि किस चीज़ की परसेंटेज है, ये परसेंटेज है उन कॉजेज़ की जो कि स्पीशीज़ लॉस का या स्पीशीज़ की एक्सटिंक्शन का बायस बन रही हैं। तो हम वो परसेंटेजेस देख लेते हैं। अगर हम ये देखें कि हंटिंग कितना हिस्सा डालती है किसी भी स्पीशीज़ की एक्सटिंक्शन में, तो हम ये कह सकते हैं कि हंटिंग 23% जो है वो शामिल है किसी भी एक्सटिंक्शन ऑफ स्पीशीज़ में। फिर अगर हम ये देखें कि हैबिटेट डिस्ट्रक्शन जो है वो कितने परसेंट जो है वो बाइस बनती है किसी भी स्पीशीज़ के एक्सटिंक्शन में, तो हैबिटेट डिस्ट्रक्शन की जो परसेंटेज है वो है 36%।
इसका मतलब ये हुआ कि हैबिटेट डिस्ट्रक्शन या हैबिटेट लॉस भी बहुत बड़ी वजह है किसी भी स्पीशीज़ की एक्सटिंक्शन का। और इसके अलावा अगर हम ये देखें कि किसी भी इकोसिस्टम में इंट्रोडक्शन जो होती है किसी और नए स्पीशीज़ की, वो कितने परसेंट जो है वो किसी भी इकोसिस्टम में किसी दूसरे स्पीशीज़ के लिए जो है वो नुकसानदेह होती है या वो उस स्पीशीज़ के लिए जो है वो एक्सटिंक्शन का बायस बनती है, तो वो है 39%। यानी किसी भी स्पीशीज़ का इंट्रोडक्शन बायस होती है 39% किसी और दूसरी स्पीशीज़ के लॉस का या एक्सटिंक्शन का। बाकी जो रीजंस हैं जो हम लोग ने पढ़ी हैं तो वो 2% जो है वो हिस्सा डालती हैं किसी भी स्पीशीज़ की एक्सटिंक्शन में। जी स्टूडेंट्स, तो अब मैं आपसे एक छोटा सा क्विज ले लेती हूँ ताकि मुझे पता चल सके कि आज का टॉपिक आप लोगों को समझ आ गया है या नहीं आया। हमारे पास जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है व्हाट इज एक्सटिंक्ट स्पीशी। तो स्टूडेंट, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि एक्सटिंक्ट स्पीशीज क्या होती हैं। In an ecosystem a species is called extinct when there is no doubt that the last individual of that species has died in that ecosystem. यानी ऐसी स्पीशीज किसी भी इकोसिस्टम में जिनके बारे में ये डाउट ना रहे कि उनका लास्ट इंडिविजुअल भी जिंदा है, तो इसका मतलब है कि वो एक्सटिंक्ट हो गई हैं या वो नापैद हो गई हैं। या फिर हम एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ को एक और तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं, और वो किस तरह से हम डिफाइन कर सकते हैं? A species that no longer lives in an ecosystem is called extinct in that ecosystem. इसका मतलब ये हुआ कि ऐसी स्पीशी जो कि मज़ीद उस इकोसिस्टम में ज़िंदा नहीं है, तो ऐसी स्पीशीज़ को हम कहते हैं extinct species. A species that no longer lives in an ecosystem is called extinct in that ecosystem. यानी ऐसी स्पीशीज जो कि किसी इकोसिस्टम में मज़ीद ज़िंदा ना रहे, तो ऐसी स्पीशी को हम कहते हैं कि ये एक्सटिंक्ट स्पीशी है, यानी कि ये अब मज़ीद इस इकोसिस्टम में एग्जिस्ट नहीं करती। इसके बाद हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है डिफाइन एंडेंजर्ड स्पीशी। तो एंडेंजर्ड स्पीशी क्या होती है? A species is called endangered when it is at risk of extinction in near future. यानी इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी ऐसी स्पीशी जो कि नियर फ्यूचर में एक्सटिंक्ट होने वाली होती है, या फिर हम यूँ कह दें कि उसके एक्सटिंक्शन का बहुत ज़्यादा चांस होता है नियर फ्यूचर में, तो ऐसी स्पीशी को हम कहते हैं कि ये क्या है, एंडेंजर्ड स्पीशी है।
इसके बाद स्टूडेंट्स जो एक और शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है वो क्या है? Give examples of extinct and endangered species. जैसे कि हम लोगों ने आज के टॉपिक में बहुत सारी एग्जाम्पल्स पढ़ी एक्सटिंक्ट और एंडेंजर्ड स्पीशीज़ की, तो ये शॉर्ट क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम्स में। और हम देख लेते हैं कि आपने कौन-कौन सी एग्जाम्पल्स पढ़ी थी एक्सटिंक्ट या फिर एंडेंजर्ड स्पीशीज़ की। तो हमने पढ़ा था कि एंडेंजर्ड और एक्सटिंक्ट एनिमल स्पीशीज़ जो कि पाकिस्तान में एग्जिस्ट करती हैं वो कौन सी हैं। जैसे कि हम देखते हैं कि लायन है, टाइगर है, एशियाटिक चीता है, इसके अलावा हैंगुल है, और भी बहुत सारी हमने जो है वो स्पीशीज़ पढ़ी जिनमें से आप जो है वो कुछ नाम जो है वो आपके जहन में होने चाहिए, यानी आप तीन चार नाम जो है वो लिख सकते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन क्योंकि टू मार्क्स का होता है तो आप फोर नेम्स या सिक्स नेम्स या टू नेम्स आप लोगों को ज़रूर याद होने चाहिए। इसके बाद स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि आपके पास जो नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है जो कि बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो क्या है? How many people add to world population each day. यानी इसका मतलब ये हुआ कि आपने ये बताना है कि हर दिन यानी ईच डे ह्यूमन की पॉपुलेशन में यानी दुनिया में ह्यूमन पॉपुलेशन में कितना ज़्यादा इजाफा हो रहा है। या फिर हम यूँ कह सकते हैं कि हर दिन दुनिया की पॉपुलेशन में कितना इजाफा हो रहा है। तो हम ये देखते हैं कि कितनी तेज़ी से इजाफा हो रहा है। More than two lakh sixty thousand people are added to the world population each day, यानी हर रोज़ तकरीबन दो लाख साठ हज़ार लोगों का इजाफा हो रहा है दुनिया की पॉपुलेशन में। तो इसके बाद जो हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन है वो क्या है? How many people live on earth today, यानी आज दुनिया में कितने लोग ज़मीन पर प्रेजेंट हैं। अगर आज हम देखें कि ज़मीन पर कितने अफराद या कितने लोग जो है वो रहते हैं तो हमें पता चलेगा कि तकरीबन 700 million people live on earth today. Students हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है? How many people add to world population each day, यानी दुनिया की पॉपुलेशन में हर मिनट में कितना इजाफा हो रहा है। तो स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि more than 180 people are added each minute, यानी हर मिनट में तकरीबन 180 लोगों का इजाफा हो रहा है दुनिया की पॉपुलेशन में। इसके बाद स्टूडेंट्स हमारे पास जो क्वेश्चन है जो कि आज के lecture से ही रिलेटेड है वो क्या है? Name causes of species extinction, यानी आपने ये बताना है कि कौन कौन से ऐसे कॉजेस हैं जो कि स्पीशीज एक्सटिंक्शन में जो है वो अपना रोल प्ले करते हैं। तो आपने सिर्फ और सिर्फ जो है वो नेम्स लिखने हैं। तो हमने कौन कौन से जो है वो कॉजेस पढ़े हैं जो कि स्पीशीज़ की एक्सटिंक्शन में रोल प्ले करते हैं। तो हमने पढ़ा कि habitat loss, deforestation, over hunting, introduction और removal of species, pollution and climate change are the major causes of species extinction. यानी इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप किसी भी स्पीशीज़ के रहने की जगह यानी हैबिटेट लॉस कर दें, यानी उसके रहने की जगह को ख़राब कर दें, आप दरख्त काट दें, आप ओवर हंटिंग करें, या आप किसी किसी भी एरिया या हैबिटेट में किसी नई स्पीशीज़ को इंट्रोड्यूस कराएं या किसी भी स्पीशीज़ को वहाँ से रिमूव कराएं। इसके अलावा जो पोल्यूशन में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है और इसके बाद जो लास्ट हमारे पास कॉज है वो है क्लाइमेट चेंज, यानी जो मौसम में अचानक तब्दीली हो जाती है उसकी वजह से भी हम देखते हैं कि स्पीशीज़ आहिस्ता आहिस्ता एक्सटिंक्ट होती जा रही हैं। तो ये सारी जो वजूहात हैं इनके नेम्स आपने लिखने हैं, जैसे मैंने आप लोगों को बताया। तो ये नेम्स आप लोगों ने पॉइंट्स की फॉर्म में भी आप लिख सकते हैं, आप इनकी जो है वो नंबरिंग करके भी जो है वो इनके नेम्स बता सकते हैं कि ये ये कॉजेज़ हैं जो कि स्पीशीज़ को एक्सटिंक्ट कर रहे हैं। इसके अलावा फिर हम देखते हैं जो हमारे पास लास्ट क्वेश्चन है वो क्या है, give percentage of hunting and habitat destruction. आपने जो है वो, अ, हंटिंग और हैबिटेट डिस्ट्रक्शन की परसेंटेज बतानी है कि कितनी परसेंटेज है इसकी, जिस परसेंटेज से ये क्या करते हैं, ये स्पीशीज़ एक्सटिंक्शन में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो हम देखते हैं कि अगर हम हंटिंग की परसेंटेज देखें तो तकरीबन 23% हंटिंग और तकरीबन 36% हैबिटेट डिस्ट्रक्शन जो है ये अपना रोल प्ले कर रही हैं या कंट्रीब्यूट कर रही हैं इन एक्सटिंक्शन ऑफ स्पीशीज़। तो स्टूडेंट्स ये वो क्वेश्चन है जो कि आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये वो क्वेश्चन है जो कि आपके बहुत सारे बोर्ड एग्जाम्स में रिपीट हो चुके हैं, इसलिए आपने इन क्वेश्चन की रिटन प्रैक्टिस करनी है और आपने अच्छे से इन क्वेश्चंस को प्रिपेयर कर लेना है अपने पेपर की प्रेपरेशन के लिए। स्टूडेंट्स हमने आज देखा conservation of biodiversity. हमने ये पढ़ा कि किसी भी इकोसिस्टम में दो टाइप्स की स्पीशीज़ होती हैं, एक वो जो मज़ीद उस इकोसिस्टम में नहीं पाई जाती जिसको हमने नाम दिया एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ का, और दूसरी वो जिनको ये ख़तरा लाहक होता है कि वो नियर फ्यूचर में ख़त्म हो जाएंगी, मतलब इंडेंजर्ड स्पीशीज़। ये दो स्पीशीज़ हमने पढ़ी आज के टॉपिक में और साथ साथ हमने डिस्कस की कुछ एग्जाम्पल्स जो कि एक्सटिंक्ट और इंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं। और फिर हमने ये देखा कि biodiversity क्यों आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही है, यानी लॉस ऑफ biodiversity हमने देखा और उसकी सबसे बड़ी वजह थी ह्यूमन बीइंग्स की activities या ह्यूमन बीइंग्स के एक्शंस जो कि वजह बनते हैं biodiversity लॉस का। इसके अलावा हमने ह्यूमन बीइंग्स के साथ साथ ये भी देखा कि कौन से फैक्टर्स हैं जो कि biodiversity को आहिस्ता आहिस्ता अफेक्ट कर रहे हैं।
और हमने इनकी परसेंटेजेस भी पढ़ी। उम्मीद है आज के lecture से आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा और आप भी इस बात पे गौर कर रहे होंगे कि हमारी वजह से यानी ह्यूमन बीइंग्स की activities की वजह से biodiversity को कितना बड़ा नुकसान हो रहा है और अल्टीमेटली इस biodiversity का लॉस असल में हमारे इकोसिस्टम का ही लॉस है और ये लॉस अल्टीमेटली हमें नुकसान पहुंचाएगा और किसी किस्म का फ़ायदे का बाइस नहीं बनेगा। इसलिए आप लोग भी ऐसे स्टेप्स उठाएं कि अपनी biodiversity को कंजर्व कर सकें ताकि आने वाले मसाइल से आप लोग भी महफूज रह सकें और आपकी वजह से ऑर्गेनिजम्स की बाकी स्पीशीज़ भी महफूज रह सकें। या हम यूँ कह सकते हैं कि हमारी वजह से किसी ऑर्गेनिज्म को नुकसान ना पहुँचे और किसी और ऑर्गेनिज्म के नुकसान की वजह से अल्टीमेटली हमें नुकसान ना पहुँचे। उम्मीद है आप लोग को आज के टॉपिक की अच्छी तरह समझ आ गई होगी और आप लोग भी वो सब स्टेप्स लेंगे जो कि कंजर्व करा सकता है biodiversity को। अगले lecture तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और अपनी सराउंडिंग्स या अपने इकोसिस्टम का भी ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।